Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for Competitive Examinations and I am Piyush. तो अब आपका rrb ntpc का 17 जनवरी का शिफ्ट वन का एग्जामिनेशन कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर हम देखते हैं आपके कैसे क्या क्वेश्चंस आए। मेरे पास में अभी जीके के भी कुछ क्वेश्चंस है, वो भी देखेंगे। रीजनिंग में क्या लेवल चल रहा है, इसके अलावा मैथ में आपके कैसे क्या क्वेश्चन आ रहे हैं, सारे के सारे देखेंगे, डिटेलिंग भी देखेंगे और आपके एज ऑलवेज क्वेश्चंस जो है मैं अगेन वेरीफाई वगैरह करके ही आया हूँ, ठीक है, डोंट वरी अबाउट इट। चलिए नेक्स्ट, अब यहाँ पर हम आते हैं, सीधा क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और इनके मैं आपको आंसर्स बताता जाऊंगा, है ना। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पर पूछा गया था कि सिटी ऑफ पर्ल्स किसको बोला जाता है, ठीक है। सिटी ऑफ पर्ल्स, पर्ल्स का मतलब समझ रहे हो, यानी कि आपसे क्या क्वेश्चन पूछा गया कि मोतियों का शहर किसको बोलते हैं। तो मोतियों का शहर बोला जाता है हैदराबाद को। ध्यान में रखना, किसको बोला जाता है, हैदराबाद को। और बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि हैदराबाद आंध्र प्रदेश में है कि तेलंगाना में, तो हैदराबाद तेलंगाना में है, ठीक है। कहाँ पर है, तेलंगाना में। चलिए नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखो यहाँ पे, सेकंड क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि आ, देखो इसमें था आपका लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे के ऊपर, क्या था, longest national highway, longest national highway. तो यार सबसे बड़ा जो अपना हाईवे है इंडिया का वो कौन सा है, एन एच फोर्टी फोर है। और आपसे शायद ये क्वेश्चन भी पूछा गया था, मुझे इसमें थोड़ा सा डाउट है कि ये आपका सेम क्वेश्चन इसमें ही था या फिर आपका अलग से क्वेश्चन था कि उसमें आपको एन एच फोर्टी फोर कहाँ से शुरू होता है, यानी कि कहाँ से स्टार्ट होता है और कहाँ पर एंड होता है, ये क्वेश्चन भी पूछा गया था। हो सकता है कि दो अलग-अलग क्वेश्चन हो या फिर ये आपका सेम क्वेश्चन में ही इंक्लूडेड हो। तो स्टार्ट होता है ये आपका श्रीनगर से, ठीक है। कहाँ से स्टार्ट होता है, श्रीनगर से स्टार्ट होता है, बाकी आपका एंड होता है ये कन्याकुमारी में, ठीक है। तो सबसे बड़ा जो है ये नेशनल हाईवे है इंडिया का, ये चीज़ ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, फोर्थ वाला, इसमें आपका पूछा गया था, देखो फोर्थ क्वेश्चन आपका पूछा गया गिफिन गुड्स क्या होते हैं। देखो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये, गिफिन गुड्स क्या होते हैं। एंड आई होप कोई ज़्यादा बच्चों ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट भी नहीं किया होगा। गिफिन गुड्स जो होते हैं ना, ये आपका देखो इनके बारे में दो तीन पॉइंट बता रहा हूँ, अच्छे से देखना। ये पहली बात तो क्या होते हैं भाई, अपोजिट ऑफ ऑर्डिनरी गुड्स होते हैं। ये जो ऑर्डिनरी गुड्स होते हैं उनसे जस्ट अपोजिट होते हैं, ठीक है। अब ऑर्डिनरी गुड्स से जैसे कैसे अपोजिट हो गए, आपका जो ऑर्डिनरी गुड होता है कोई सामान है, जैसे कि मैंने बोला शुगर है, शुगर के अगर मैंने रेट बढ़ा दिए तो लोग क्या करेंगे, उसे थोड़ा कम कम यूज़ करना शुरू कर देंगे, कमी तो आएगी उसके कंजम्पशन, है ना। बट इसमें क्या होता है ना, गिफिन गुड जो होते हैं इनकी अगर प्राइस बढ़ेगी भी, बहुत ही थोड़ी सी प्राइस बढ़ी, लेट्स से पहले आपको चालीस रुपये किलो क्या मिल रहा था, चावल मिल रहा था, अब वो फोर्टी थ्री रुपीज़ पर केजी चावल हो गया, लेकिन इसकी डिमांड तो और भी बढ़ गई क्योंकि हमारे पास राइस का कोई सब्सटीट्यूट ही नहीं है, राइस तो सबसे सस्ता मिल रहा था मुझे, है ना। तो इसकी जब प्राइस बढ़ती है तब भी डिमांड बढ़ती रहती है, यानी कि अपोजिट हो जाता है ऑर्डिनरी गुड का। और इसका एक चीज़ और समझना, इसका जो ग्राफ होता है ना, इसका जो ग्राफ होता है वो वर्टिकल कैसा होता है भाई, वर्टिकल कर्व होता है, ठीक है। वर्टिकल कर्व में आता है, यानी कि इसका ग्राफ ना इस तरीके से चलता है बेसिकली। तो इस चीज़ को आप क्या करेंगे, अच्छे से ध्यान में रखेंगे। क्लियर हुआ सभी को? एग्जाम्पल अगर पूछ ले गिफिन गुड का एग्जाम्पल क्या है, तो सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है ये चावल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। फिफ्थ वाला क्वेश्चन देखो यहाँ पे, ये आपका पूछा गया था कि जो करंट है वो किसमें मेजर किया जाता है। करंट को मेजर हम किसके थ्रू करते हैं, तो करंट को मेजर किया जाता है भाई एमीटर से। किससे किया जाता है, एमीटर से। और अगर ऑप्शन में गैल्वेनोमीटर दिया हो ना, वो भी आपका करेक्ट हो जाता है, क्योंकि गैल्वेनोमीटर जो होता है ना वो बहुत ही छोटी, ये ना बहुत माइन्यूट सी करंट को मेजर करता है, ठीक है। और अगर आपसे पूछ ले करंट को बेसिकली अगर ऑर्डिनरीली हम बात करें तो एमीटर मेजर करता है, बहुत छोटा करंट हो तो उसको गैल्वेनोमीटर मेजर करता है, ठीक है। फिर देखो एक क्वेश्चन आपका पूछा गया भाई वोल्ट मीटर किसको मेजर करता है। देखो दोनों क्वेश्चन जुड़े हैं एक दूसरे से, वोल्ट मीटर वोल्टेज को मेजर करता है, ठीक है। तो ये फ्री फंड के नंबर हैं आपके एक दो। चलो नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आ रहे हैं। सेवंथ वाला क्वेश्चन देखो, इसमें आपका पूछा गया था <clears throat> देखो इसमें आपका पूछा गया था सीजेआई के ऊपर, ठीक है, कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के ऊपर। तो क्वेश्चन शायद यही होगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है राइट नाउ, तो शरद अरविंद बोबड़े हैं, इसमें तो कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, इसमें आपका आर्टिकल 72 के ऊपर था कि आर्टिकल 72 में क्या है, तो इसमें पार्डनिंग पावर के ऊपर है कि जो पार्डनिंग पावर है प्रेसिडेंट की, ठीक है, पार्डनिंग पावर ऑफ प्रेसिडेंट, इसके ऊपर जो है आपका आर्टिकल नंबर 72 बेस्ड है। क्लियर है, ध्यान में रहेगी ये चीज़। जैसे कोई भी लेट से किसी को फांसी की सजा हो रही है तो वो क्या करता है, आ, अपनी प्रेसिडेंट को याचिका डालता है, प्रेसिडेंट उसकी सजा जो है ऐसे कि कंप्लीट उसका बोल दें कि अब तुम आ, क्या रहोगे भाई, ज़िंदगी भर कैद में रहोगे लेकिन तुम्हें फांसी नहीं दी जाएगी, इस तरीके से थोड़ी सी सजा सजा जो है वो कम कर सकते हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा ये क्वेश्चन देखो, बड़ा ही अटपटा सा क्वेश्चन पूछा गया, ये बताना मुझे ये क्वेश्चन आया था क्या। क्वेश्चन था कि यूनेस्को का इलेवेंथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो वर्ल्ड लाइफ देखो जो यूनेस्को के द्वारा इंडिया में ऐसी इलेवेंथ वर्ल्ड लाइफ सेंचुरी है जिसको कि रिसेंटली वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनाया गया, ठीक है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट इसको बनाया गया है। तो ये क्वेश्चन आपका आया था क्या, एक बार मुझे कमेंट करके बताना, और उसके अगर ऑप्शन याद हो तो बिल्कुल सोने पे सुहागा हो जाएगा, ऑप्शन याद हो तो वो भी बता देना, ठीक है। चलिए खैर अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। देखो टेंथ नंबर का आ, ये क्वेश्चन आपका आया था। ओके, ये देखो ये क्वेश्चन था आपका ग्लोबल लेवल पे क्या बोला था, ग्लोबल लेवल पे जो आपका हेल्थ वगैरह से रिलेटेड कंसर्न होते हैं उनको कौन सा ऑर्गेनाइजेशन देखता है। तो बड़ा ही इजी सा क्वेश्चन है भाई, डब्ल्यू एच ओ ही देखता है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, है ना। तो ये हो गए आपके। और एक क्वेश्चन और था बट इसमें मैं कंफ्यूज हूँ तो चलो इसको छोड़ते हैं। बाकी क्वेश्चन देखो मैं बता देता हूँ, ऐसा था इसमें मुझे ही कंफ्यूजन है तो मैं अब आपको क्या ही बताऊँ।
कलकत्ता में किसका हेडक्वार्टर है, ऐसा कुछ क्वेश्चन आया था क्या, कलकत्ता में किसका हेडक्वार्टर है, चार ऑप्शन थे उसमें से आपको बताना था, ठीक है। तो अब जो भी अब ऑप्शन के अकॉर्डिंग वाला क्वेश्चन आ गया, ये तो रीजनिंग पे आते हैं, ठीक है। फटाफट से देखो रीजनिंग में क्या आया था। रीजनिंग में मैं पहले बता दूं, आज की शिफ्ट वन में जो है आपका नॉन वर्बल पार्ट देखने को नहीं मिला है, यानी कि जो आ, आपके इमेज वाले क्वेश्चन होते थे ना वो ज़्यादा नहीं आए हैं, बाकी एक आधा दो आए होंगे। और पजल देखो, पजल काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस आए हैं, पजल के तीन क्वेश्चन पूछे गए सेटिंग अरेंजमेंट वाले, ऑर्डर एंड रैंकिंग आ रही है, ठीक है। तो ऑर्डर रैंकिंग बहुत अच्छे से करके जाना। जैसे इसके ना अभी आपके दो तीन क्वेश्चन इसके देखने को मिले हैं, और जो कंपैरिजन था वो एक था हाइट के बेसिस पे और एक क्वेश्चन कुछ और रहा होगा। बाकी सीरीज़ के देखो पांच क्वेश्चन आए हैं और कोडिंग के दो क्वेश्चन आए हैं, देन आपके डीआई के जो है पांच क्वेश्चन आए हैं। अब ये तो मैथ का पार्ट हो गया, ठीक है। अब डीआई आप लोग अगर रीजनिंग में इंक्लूड करते हो तो रीजनिंग में कर लेना, और मैथ में करते हो तो मैथ में कर लेना, ठीक है। मैथ पे आते हैं। अच्छा मैथ की बात हो ही रही है तो देखो मैथ में ना सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं ज्योमेट्री से, ठीक है। सबसे ज़्यादा नंबर क्वेश्चन पूछे गए हैं, चार क्वेश्चन आए ज्योमेट्री से, मेंसुरेशन से आए हैं तीन क्वेश्चन, ठीक है। तो बाकी सबसे एक दो एक दो आए हैं जो आपके नॉर्मली आ रही हैं, मैंने आपको अलग से बता दिया। जो थोड़ा सा पैटर्न अभी डेविएट देखने को मिल रहा है, फेज़ वन से भी ज़्यादा जो है एडवांस मैथ के क्वेश्चन अभी हमें फेज़ टू में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपसे यही बोलूँगा कि भाई जो आपकी एडवांस मैथमेटिक्स है ना, स्पेशली ज्योमेट्री हो गई, मेंसुरेशन हो गई, अलजेब्रा हो गई, ट्रिग्नोमेट्री हो गई, हाइट एंड डिस्टेंस हो गई, ये जो टॉपिक्स है ना थोड़े से अच्छे से देख करके जाना। बाकी क्वेश्चन कुछ ज़्यादा हाई लेवल के क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं। बेसिक आप मेंसुरेशन को उठा लो तो इसमें बस फॉर्मूला फॉर्मूला करके जाना है, थ्री डी वाले के तो बहुत अच्छे से करके जाना हो, ठीक है। फॉर्मूला करके जाना। ज्योमेट्री में आपको जो बेसिक थ्योरम्स हैं, थेल्स थ्योरम हो गई, ट्रायंगल की थ्योरम्स हो गई, है ना, वो सारी करके जाओ, दैट्स इनफ। बाकी अभी इन सेंटर का क्वेश्चन, इन सेंटर हो गया, सरकम सेंटर हो गया, इनकी क्या प्रॉपर्टीज होती है, इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या प्रॉपर्टी होती है, इक्विलेटरल ट्रायंगल में सरकम सर्क, सरकम रेडियस और इन रेडियस के बीच में क्या रिलेशन होता है, ठीक है। तो ये टाइप के जो आपकी चीज़ें हैं, थ्योरम्स वगैरह हैं, वो याद करके जाना अच्छे से। अलजेब्रा में आपका बस वही बेसिक टाइप आ रहा है, x plus one by x वाला। ट्रिग्नोमेट्री में ज़रूर थोड़ा सा वेरिएशन देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं मोटी मोटी मैंने आपको बता दी। बाकी यहीं पर सेशन को एंड करेंगे। Thank you so much, God bless you all, take care, bye bye. जिनको क्वेश्चन याद हो, जिन्होंने एग्जामिनेशन दिया है, वो लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताएं आपके कैसे क्वेश्चन आए हैं। So bye bye.